राजधानी के यातायात पुलिस ने ट्रैफिक व्यवस्था को सुधरवाने, वाहन चालकों को स्टॉप लाइन के पहले वाहन रोकने के लिए 25 अक्टूबर से जागरूकता अभियान शुरू करेगी। बता दें कि जागरूकता अभियान के स्लोगन मिशन स्टॉप लाइन है, जिसमें ट्रैफिक वाहन चालकों को जागरूक करेंगे। इसके लिए स्कूली बच्चों, स्काउट गाइड, एनसीसी बच्चों की मदद ली जाएगी। इस अभियान में पहले वाहन चालकों को स्टॉप लाइन पर रुकने की समझाइश देंगे और नहीं मानेंगे तो उस पर कार्रवाई भी करेंगे। यातायात विभाग के डीएसपी सतीश ठाकुर ने बताया कि मिशन स्टॉप लाइन शहर के सभी प्रमुख चौक चौराहों पर 25 अक्टूबर से शुरू किया जाएगा। इस अभियान में स्कूली बच्चों, शिक्षकों व स्काउट गाइड को जोड़ा जा रहा है। सभी को ट्रैफिक मुख्यालय परिसर में स्मार्ट सिटी के तहत स्थापित इंटेलिजेंट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम और ट्रैफिक पार्क के बारे में विस्तार से बताया जाएगा। इसके अलावा शहर में संचालित करीब 10,000 ऑटो रिक्शा में पॉम्पलेट चस्पा किया जाएगा। पॉम्पलेट में ऑटो रिक्शा को सही तरीके से खड़ी करने, चालकों को वर्दी पहनने, लाइसेंस व परमिट लेकर साथ चलने का निर्देश दिया जाएगा। ये सब वाहन चालकों को यातायात के नियमों का पालन करने के लिए किया जा रहा है, जिससे सड़क पार करने के दौरान होने वाले हादसों को रोका जा सके।
यातायात पुलिस रायपुर के द्वारा एक अभियान चलाया जाएगा जिसका नाम मिशन स्टॉप लाइन जागरूकता अभियान रहेगा। और इस जागरूकता अभियान का उद्देश्य रहेगा कि जो भी दो पहिया, चार पहिया वाहन चालक हैं, वो स्टॉप लाइन पे के पीछे ही वाहन खड़े करें। ये हमारा उद्देश्य है। और इस मिशन के तहत हम स्कूल के बच्चों को यातायात के प्रति जागरूक करेंगे और उनको अभियान के तहत हमारा जो I T M S system है, इंटेलिजेंट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम और ट्रैफिक पार्क है, उसका भ्रमण कराएंगे और एक चौक में ले जाके उनको किस प्रकार ट्रैफिक पुलिस जो ट्रैफिक को रेगुलेट करती है उसके बारे में जानकारी देंगे। इसके अलावा एक टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम भी हम लोग चलाएंगे जिसमें टीचर्स को, जो गवर्नमेंट स्कूल के टीचर्स हैं चाहे गवर्नमेंट प्राइवेट स्कूल के टीचर्स हैं, उनको बुला के भी I T M S के बारे में जानकारी देंगे। और जो हमारा ट्रैफिक पार्क है और ट्रैफिक एजुकेशन की क्लास भी चलाएंगे, उसमें ट्रैफिक के किस प्रकार हम लोग ट्रैफिक रेगुलेट करते हैं उसकी जानकारी देंगे। इसके अलावा जो ऑटो चालक हैं उसको भी जागरूकता अभियान के तहत जोड़ा जाएगा और सभी जो ऑटो में एक प्रकार का पाम्पलेट बनाए हैं हम लोग, उस पाम्पलेट को लगा के ऑटो चालकों से अपील की जाएगी कि एक निर्धारित जगह में ही अपने ऑटो को खड़े करें और सवारी को उतारे चढ़ाएं। जो निर्धारित मापदंड है उसी के अनुसार अपने सवारी को बिठाएं और यातायात व्यवस्था को व्यवस्थित बनाने में यातायात पुलिस की मदद करें।
For more information, log on to www.glibs.in.